Nagpur ग्रामीण बुटीबोरी में चोरी की कई वारदातों को अंजाम देने वाले आरोपी को बुटीबोरी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। आरोपी समित उर्फ पोंग्या संतोष दामने है। वह Nagpur के सुभाष नगर का रहने वाला है। यह कार्रवाई शुक्रवार 17 दिसंबर की दोपहर डेढ़ से दो बजे के दरमियान की बताई जा रही है।
बूटीबोरी एनआईडीसी क्षेत्र के नागरिक डेढ़ दो सालों में बड़ी चोरी की वारदातों से परेशान थे। पोंगिया से पूछताछ के बाद और भी कई मामले उजागर हो सकते हैं। जानकार का कहना है कि पोंगिया ने बुटीबोरी क्षेत्र में चोरी की 30 से ज्यादा वारदातों को अंजाम दिया है। हालांकि पुलिस ने इस संबंध में अधिकृत रूप से कोई जानकारी नहीं दी है। पोंगिया को पकड़ने के लिए पुलिस डेढ़ से दो साल से लगातार प्रयास कर रही थी, लेकिन वह चकमा देता आ रहा था। पोंगिया अलग अलग तरीके से घरों में घुसकर कीमती सामानों पर हाथ साफ करता आ रहा था। पुलिस की पकड़ में नहीं आने से वह बेखौफ होकर चोरियां कर रहा था। शुक्रवार को लोकमत कॉलोनी निवासी सुगंधा दयाराम सेलोकर किसी काम से बाहर गई हुई थी। दोपहर करीब डेढ़ से दो बजे के दरमियान पोंगिया उनके घर में घुसा। पड़ोसी को घर के भीतर से आवाज आने पर उन्होंने सेलोकार को जानकारी दी। स्थानीय लोगों ने घर को घेर लिया और बुटीबोरी पुलिस को सूचना दी। इसके बाद बुटीबोरी थाने के पुलिसकर्मी मौके पर पहुंचे। उन्होंने पोंगिया को धर दबोचा।